Hello everyone, welcome back. मैं हूं नितिन सोनी और आज इस क्लास में हम एक्सप्लोर करेंगे फाइव ऐसे Plugins जो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट हैं और आपकी प्रोडक्टिविटी को काफ़ी इंक्रीज़ कर सकते हैं Figma में। So without any further delay let's get into the classroom. Welcome back. तो सबसे पहले अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो आपको क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करना है चैनल। और अब हम देखेंगे फाइव Plugins. ये बेसिकली मैंने काम करते करते एक्सप्लोर किए थे और इसके थ्रू मेरी जो प्रोडक्टिविटी है डेफिनेटली वो इंक्रीज़ भी हुई थी और बहुत हेल्पफुल हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए भी हेल्पफुल होंगे अगर आप ऐसा कुछ काम करते हो तो। सो, कुछ प्रॉब्लम्स मैंने फेस की थी, उसके अकॉर्डिंग ही मैंने Plugins सर्च किए थे और मैं ये मानता हूँ कि ये काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स फेस होती होंगी। तो सबसे पहला प्लगइन है डिटैच। बेसिकली ये रियल प्रॉब्लम मैंने फेस की थी। होता क्या है डिटैच से, जब भी एक कंपोनेंट आप बनाते हो तो उसको नॉर्मल स्टेट में लाने के लिए कोई कमांड शायद इसमें नहीं होती है। मैंने काफ़ी सर्च किया था, वो ऐसी कोई कमांड मिली नहीं। तो इसके लिए अलग से एक थर्ड पार्टी एक प्लगइन है जो मैंने यूज़ किया था। अगर आपने इसमें डीप लेवल काम किया हो Figma में, डेफिनेटली आपको ये प्रॉब्लम आई होगी। तो अगर मैं कोई भी कंपोनेंट बना देता हूँ, सपोज़ ये मेरी एक लेयर है, इसको मैं कंपोनेंट बना देता हूँ, तो नॉर्मल करने के लिए अभी यहाँ पे आप देख रहे होंगे कंपोनेंट बन गई है। सो नॉर्मल लाने के लिए यहाँ पे मेरे पास कोई और फीचर नहीं है, लेकिन वेरिएंट को मैं नॉर्मली ला सकता हूँ। जैसे अगर ये वेरिएंट बना रखा है मैंने कंपोनेंट के अंदर, तो यहाँ इसके लिए है डिटैच इंस्टेंस। सो इसको तो मैं इजीली कर पाऊँगा, लेकिन जो मेरा कंपोनेंट है उसके लिए कुछ नहीं है। तो कंपोनेंट पे जाके मैं यहाँ से राइट क्लिक करके प्लगइन मैंने इंस्टॉल जो किया है वो यहाँ पे सारे दिख रहे होंगे आपको। तो यहाँ से मैं कंपोनेंट पे राइट क्लिक करूँगा और सिंपल मैं जाता हूँ डिटैच कंपोनेंट में। ये मैंने एक अलग से प्लगइन डाला है। सो इसको मैं डिटैच करूँगा और नॉर्मली ये उसी लेयर में जिस तरीके से लेयर थी उसी तरीके से ये वापस आ चुकी है यहाँ पे। तो इसको मैं दोबारा एडिट वगैरह कर सकता हूँ। तो ये था डिटैच का काम। सिर्फ कंपोनेंट को आप यहाँ से डिटैच कर सकते हो, जो कि मुझे यहाँ पे कोई भी ऐसी कमांड नहीं मिली थी इंटरनली, सो मैंने इसको यूज़ किया था। सेकंड है मैश ग्रेडियंट। Now it is अगर आपने देखा हो कि काफ़ी सारी वेबसाइट्स हैं ग्रेडियंट्स पे बनती हैं और जो बैनर एरिया होता है उसमें काफ़ी ग्रेडियंट के साथ प्ले करते हैं और क्रिएटिव से बैनर बनाते हैं। तो मल्टी ग्रेडियंट भी बना सकते हो और पूरा एक मैश क्रिएट कर सकते हो इसके थ्रू। सो देखते हैं किस तरीके से होता है ये भी। सो यहाँ से मैंने राइट क्लिक किया, Plugins पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ मैश ग्रेडियंट। अगर आप इसको सर्च करोगे मैश ग्रेडियंट के नाम से तो दो आते हैं, यहाँ पे आप ग्रेडियंट वाला ही चूज़ करेंगे। सो ग्रेडियंट वाला फ्री है बेसिकली। सो ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से डिस्प्ले होता है और अपने यहाँ पे आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, कुछ पिक करना है कलर वगैरह वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, अपना कस्टम ग्रेडियंट बना सकते हो और ग्रेडियंट बनाने के बाद भी आप इस तरीके से मैश क्रिएट कर सकते हो। सो इसके कुछ प्रीसेट्स भी आपको इसमें मिल जाएंगे यहाँ पे। सो अगर आप रैंडम भी प्ले करोगे तो ये रैंडम भी आपको दिखा देगा। काफ़ी सारे इसके प्रीसेट्स भी हैं, तो एज it is भी आप यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ आप अपनी कलर प्रेफरेंस के हिसाब से अपना ग्रेडियंट भी बना सकते हो। सो, जब आपका ये फाइनल हो जाए देन आप इसको जनरेट करोगे। टू एक्स फाइव एक्स ये साइजेस हैं। सो मैं अभी वन एक्स में कर देता हूँ, इससे ज़्यादा बड़ा साइज़ अभी नहीं चाहिए। सो जनरेट कर दिया मैंने, यहाँ पे पूरा एक ग्रेडियंट बन के आ गया मेरे पास। सो इसको मैं कैसे भी यूज़ कर सकता हूँ अपने बैनर में या फिर बटन्स में मैं इसको मास्क कर सकता हूँ। सो इसी तरीके से काफ़ी सारे ग्रेडियंट आप इससे फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हो। सो उसको डाउनलोड करने का तरीका आप सबको पता होगा, अगर आप नए हो फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ किस तरीके से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। होम पे जाने के बाद आपको जाना है कम्युनिटी पे, यहाँ पे जाना है Plugins पे और सिर्फ प्लगइन का नाम आपको यहाँ पर डालना है और इंस्टॉल कर लेना है। तो उसी तरीके से लिस्ट में आ जाएगा जैसे आप मेरा यहाँ पर देख पा रहे होंगे। थर्ड जो प्लगइन है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत ज़्यादा टाइम सेविंग है अगर आप एंटरप्राइज लेवल एप्लीकेशंस पर काम करते हो, क्योंकि वहाँ पर टेबल्स का ज़्यादातर यूज़ होता है। जैसे कि ये सारी टेबल्स हैं तो एक बार में यानी कि बहुत ही क्विकली आप टेबल क्रिएट कर सकते हो with your real data. So कैसे काम करता है एक बार देख लेते हैं, और काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट करके आप बिल्कुल एग्जैक्ट डेटा टेबल भी बना सकते हो। तो प्लगइन में जाएंगे, यहाँ से मैं जाता हूँ Table Generator. तो कुछ पैरामीटर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे, तो वो आपको समझने पड़ेंगे। सारे डिजिट्स पिक्सल में हैं और यहाँ पे इन्होंने रॉ एंड कॉलम्स दिए हैं। तो रॉ हमारे कितने रहने वाले हैं, रॉ मैं कहता हूँ कि मेरे फाइव रहेंगे और जो कॉलम्स हैं मैं ये बोलता हूँ मुझे सिर्फ थ्री कॉलम्स ही चाहिए। विड्थ मेरी टू एटी है। अगर मेरा पूरा लेआउट बारह सौ अस्सी पिक्सल में मैं बना रहा हूँ, जो कि मटेरियल डिज़ाइन के हिसाब से वर्किंग एरिया होता है, वो अगर मैं बना रहा हूँ तो उसको डिवाइड कर लो तीन में, तो जो आएगा आप यहाँ पे विड्थ डाल सकते हो। हाइट अगर आपको चाहिए चालीस से ज़्यादा तो आप इसको कर दो सिक्सटी पिक्सल, मैंने यहाँ पे कर दिया। फॉन्ट साइज़ लाइन हाइट मुझे चाहिए अट्ठारह और फॉन्ट साइज़ चाहिए फोर्टीन, ये बिल्कुल परफेक्ट है। सेल पैडिंग अभी के लिए ये छोड़ते हैं। डेटा यहाँ पे आप डाल सकते हो होम, अभी सारा डेटा आप अपने अकॉर्डिंग भी यहाँ पे मैनिपुलेट कर सकते हो। अभी के लिए जस्ट मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। Home, about, contact and others. So ये मैंने कुछ यहाँ पे uh, डाल दिए हैं लिंक्स, और बॉर्डर रेडियस अभी कर देते हैं वन पिक्सल एंड यहाँ से मैं करता हूँ इसको क्रिएट। आप देख सकते हो यहाँ पर ये पूरा बन के रेडी हो चुका है, फ्रेम में आ चुका है ये। इसको आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि आपको अलाइनमेंट की या फिर और चीज़ों की ज़्यादा सोचने की दिक्कत नहीं है। टेक्स्ट वगैरह सब यहाँ पे प्री प्लान्ड होता है और आप इसको रीयूज़ कर सकते हो। So this is very simple process, आप भी इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं अगर ऐसा कोई प्रोजेक्ट आप क्रिएट करते हैं तो। नेक्स्ट जो हमारा प्लगइन है उसका भी आप लेवरेज बैनर पार्ट में बहुत ले सकते हो। जैसे कि आप ग्राफिक्स वगैरह ढूंढते हो, वेक्टर ढूंढते हो, सो आप यहाँ पे कुछ कस्टमाइजेबल ग्राफिक इजीली डाल सकते हो। इस प्लगइन का नाम है Blush और यहाँ पे हम जाके देखते हैं कैसे ये काम करता है। क्विक डेमो ले लेते हैं। सो Blush पे मैं यहाँ पे जाता हूँ और ये काफ़ी सारी आप इलस्ट्रेशंस देख सकते हो। तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो जो भी इलस्ट्रेशन चाहिए। इसकी एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, प्रो वर्जन्स भी हैं यहाँ पे। एसवीजी मतलब वेक्टर आपको मिलेगा, बट ये प्रो वर्जन में मिलेगा। तो स्मॉल और मीडियम पीएनजी अगर आपको चाहिए तो फ्री वर्जन में आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। तो मैं अभी क्या करूँगा, एक फिज़ ये वाला खोलता हूँ और इसमें से एक इलस्ट्रेशन मैं चूज़ कर लेता हूँ। ये इलस्ट्रेशन चूज़ करते ही यहाँ पर आ गया। अब मैं इसकी सारी चीज़ें चेंज कर सकता हूँ, यानी कि ये टोटली कस्टमाइजेबल है। इसकी स्किन वगैरह भी मैं चेंज कर सकता हूँ, कलर अपने लेआउट के हिसाब से कर सकते हैं और इसके हेयर स्टाइल एंड एक्सप्रेशंस वगैरह भी मैं चेंज कर सकता हूँ। जो भी मेरे लेआउट को सूट करे उस तरीके का मैं एक पूरा इलस्ट्रेशन यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकता हूँ, जो कि बैनर के लिए काफ़ी यूज़फुल है और क्विकली आप अपना एक डिज़ाइन बना सकते हो। अगर मुझे बहुत ही क्विक रिक्वायरमेंट मेरे पास आई है तो मैं बैनर के लिए ग्रेडियंट वाला यूज़ कर सकता हूँ बैकग्राउंड, और ये जो मेरे इलस्ट्रेशंस हैं इनको यूज़ करके एक बढ़िया सा बैनर क्विकली बना सकता हूँ। नेक्स्ट और लास्ट जो हमारा प्लगइन है वो है Ghost. सो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक प्लगइन है और काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये। सो बेसिकली ये लोडिंग के लिए ज़्यादातर यूज़ होता है। तो इसमें मैं क्या करूँगा, ये जितना भी डेटा है मेरा, मैं एक स्टेट दिखाना चाहता हूँ कि जब डेटा लोड होता है तो यहाँ पर क्या दिखेगा। तो यहाँ पे क्या दिखेगा वो मैं देखता हूँ अभी। प्लगइन पे जाके मैं यहाँ पे जाता हूँ Ghost में। Ghost पे आने के बाद यहाँ पे कुछ ये प्रॉपर्टीज़ देख सकते हो। तो मैं अभी के लिए सेलेक्ट करूँगा सॉलिड। सॉलिड के बाद ये कलर्स हैं जो मैं डिफाइन कर सकता हूँ, तीन कलर हैं। सो मैंने इसमें कर दिया ग्रे कलर। तो ग्रे कलर करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ये एक स्टेट बन गई है जो हमारी लोडिंग स्टेट भी हो सकती है। और ऐसा कुछ एग्जांपल आपने देखा होगा फ्लिपकार्ट वगैरह में भी, जहाँ पर आप प्रोडक्ट को रिफ्रेश करते हुए प्रोडक्ट लोड होते हैं तो इस तरीके से कुछ एनिमेशन के साथ आता है। उसमें एनिमेशन क्या रहता है, उसमें ग्रेडियंट आपके एनिमेट होते रहते हैं। तो इसमें ग्रेडियंट का भी ऑप्शन है, वो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो सो जब भी आप एक पूरा डिज़ाइन फ्लो बनाओगे, एक पूरी जर्नी बनाओगे, तो आप यहाँ पे एक, एक स्टेट दिखा सकते हो, एम्प्टी स्टेट की या फिर लोडिंग की। इसमें आपको ज़्यादा एफर्ट भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे सारे Plugins, 5 Plugins. लेकिन इसमें आप लोगों के लिए भी एक क्वेश्चन है कि आपको सबसे बढ़िया प्लगइन इसमें से कौन सा लगा, आपको कमेंट में ज़रूर बताना है और अपनी रिकमेंडेशन भी बतानी है कि और किस टॉपिक पे क्लास बन सकती है, so that I can work on it and definitely आपके लिए मैं ये क्लासेस पब्लिश कर पाऊँ। सो आज की इस छोटी सी क्लास में सिर्फ इतना ही।
मैं उम्मीद करता हूँ कि ये Plugins आपके लिए यूज़फुल हों और अगर आपके कोई भी सजेशन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को। Thank you so much.